दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे मॉडल वर्ब के साथ, यानी कि must, could, will, might, should, shall, may, would, can. ये सब मॉडल वर्ब्स तो आपने अपनी लाइफ में यूज़ की भी होंगी, बुक्स में पढ़ी भी होंगी और सीखने की कोशिश भी की होगी। क्या होगा जब इनके साथ हम बी का प्रयोग करेंगे? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा मॉडल वर्ब्स के साथ अगर बी लग जाता है तो उनके सेंसेस क्या हो जाते हैं। I hope कि आपने ऐसा वीडियो YouTube के इतिहास में कभी नहीं सुना होगा जो आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। बहुत बारीकी से इसको समझना है आप लोगों को, बस रट्टा नहीं मारना है, सही से समझना है। और I am damn sure कि after watching this video you will be speaking these modal verbs very clearly in your spoken English, right? तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और एक एक करके इनको टारगेट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको करवाता हूं Must be. देखिए आपको पहले मस्ट का मतलब समझना होगा। मस्ट का मतलब होता है जरूर, जरूर यानी कि पक्का, राइट right? अगर हम मस्ट के साथ बी को अप्लाई कर देते हैं तो क्या सेंस बनेगा, तो ये समझेंगे। सबसे पहले रूल देखिए, यूज कैसे होगा। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लगाना है। सब्जेक्ट वह व्यक्ति होता है जिसके द्वारा वाक्य में क्रिया की जा रही हो, राइट। उसके बाद आपको Must be का प्रयोग करना है। उसके बाद आपके अदर वर्ड्स हैं वो आपको लगाने हैं। एग्जाम्पल सेंटेंस के तरीके से देखते हैं। देखिए, वह पक्का घर पर हो सकता है। जब आप ऐसे सेंटेंस की सेंस बनाते हो जिसके लास्ट में आता आता हो हो सकता है, लेकिन वाक्य में पक्का आ रहा हो, यानी कि जो काम आप कहना चाह रहे हो उसमें आपको पूरी श्योरिटी लग रही है कि ऐसा ही हो सकता है, उस कंडीशन में आपको इंग्लिश बनानी चाहिए he must be at home, वह पक्का घर पर हो सकता है, राइट। एक और सेंटेंस देखते हैं, वह पक्का देख रहा होगा। अब देखिए यहां पर क्या है, आपको पूरा पता है कि इस वक्त वो व्यक्ति घर पर बैठकर कुछ ना कुछ देख ही रहा होगा, या टीवी देख रहा होगा, या किसी छज्जे पे खड़े होकर किसी को ढूंढ रहा होगा, देख रहा होगा, कोई ना कोई काम कर रहा होगा, और आपको पक्का यकीन हो तो आप Must be लगा के वर्ब के साथ I N G लगा सकते हैं। सेंटेंस एकदम क्लियर होगा, वह पक्का देख रहा होगा, he must be watching, right, okay. अब नेक्स्ट हमारे पास है विल। देखिए विल का मतलब ही होता है फ्यूचर का गागेगी, राइट। Will be लगने से सेंस होगा में चली जाती है, पहली बात। तो या तो will be के साथ कोई मेन वर्ब होगी या फिर नहीं होगी। अगर होगी तो आपको रहा होगा के सेंस में बनानी है, अगर कोई मेन वर्ब ना हो तो वो नो एक्शन सेंटेंस होगा, यानी कि उसमें क्रिया नहीं होगी, तो उसे नॉर्मल होगा में बनाएंगे। एग्जाम्पल समझने से पहले इसका रूल देखते हैं। सब्जेक्ट के पास आपको सब्जेक्ट के बाद आपको will be लगाना है, विल की will be के बाद आपको लगाने हैं अदर वर्ड्स। अब देखते हैं इसका एग्जाम्पल। एग्जाम्पल है वह घर पर होगा। अब देखिए एक व्यक्ति घर पर होगा लेकिन अभी नहीं है, आप कह रहे हैं फ्यूचर में वो घर पर होगा, तो ऐसी कंडीशन के अंदर सेंटेंस बनेगा he will be at home. एक और सेंटेंस देखते हैं, वह खेल रहा होगा, यानी कि आने वाले समय में वह उस वक्त खेल रहा होगा। आपने प्रेजेंट में ही इस वाक्य को बोला है, लेकिन आपने फ्यूचर का सेंस लेके बोला है कि जब उतने बजेंगे तो वो वहां पर खेल रहा होगा। ऐसे सेंटेंस में आपको he will be playing लगा के इस सेंटेंस को बनाना है, राइट। अब देखिए, राहुल पढ़ रहा होगा, यानी कि वो समय आएगा जब राहुल वहां पर पढ़ रहा होगा। जब फ्यूचर के सेंस में सेंटेंस को बोला जाता है रहा होगा में, तो आपको will be का प्रयोग करना होता है, राहुल will be studying. इस तरह से आप इस सेंटेंस को बनाएंगे। तो इसी के साथ आपको will be clear हो गया, I hope, right. Next देखिए can be. पहले कैन को समझते हैं। कैन का मतलब होता है सकता है, सकती है, सकते हैं। ये एक मॉडल वर्ब होती है और इसको हमेशा हम यूज करते हैं एबिलिटी शो करने के लिए, आपके अंदर काबिलियत यानी कि आपके अंदर योग्यता, क्षमता किसी काम को करने की, उसको शो करने के लिए। जैसे मैं आपको बोलूं कि मैं आपको पढ़ा सकता हूं तो ये मेरी एबिलिटी है, लेकिन हर इंसान तो किसी को नहीं पढ़ा सकता ना। तो एबिलिटी शो करने के लिए हम कैन का यूज कर सकते हैं, लेकिन जब कैन के साथ बी लग जाता है तो इसके मायने ही बदल जाते हैं। यहां पर इसका मतलब हो गया हो सकता है, हो सकती है, हो सकते हैं। एग्जाम्पल को समझने से पहले रूल देखिए। सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद आपको can be एक साथ लगाना है। अगर ये नेगेटिव सेंटेंस हो तो आप can not be भी बोल सकते हैं, can not be, right. तो सब्जेक्ट can be, फिर अदर वर्ड्स होंगे जो आपके लगाने हैं आपको सेंटेंस के अंदर, राइट। सेंटेंस देखिए, वह घर पर हो सकता है। अब यहां पर आपको संभावना लग रही है कि वो घर पर हो सकता है। ऐसी कंडीशन के अंदर आपको क्या क्या यूज कर सकते हैं आप आप इसमें May be का भी यूज कर सकते हैं, Might be का यूज भी कर सकते हैं, और यहाँ पे can be भी नॉर्मल इंग्लिश के अंदर आजकल बोला जा सकता है। तो आप अगर बोलते हैं he can be at home तो ये गलत नहीं होगा, राइट। एक और सेंटेंस देखते हैं, वह स्कूल में हो सकता है या वह स्कूल में हो सकती है। इस कंडीशन में ऐसे सेंटेंसेस के लिए आप अगर she can be in school बोलेंगे तो भी गलत नहीं होगा। आप चाहे तो she may be in school और she might be in school भी बोल सकते हैं, राइट। इसी के साथ आपका can be clear हो गया, जिसमें नॉर्मल आप किसी के वहां पर होने की संभावना को बताने के लिए कि ऐसा हो सकता है, वैसा हो सकता है, can be का भी प्रयोग कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है should be. देखिए शुड का मतलब होता है राय देना किसी को, चाहिए के केस में यूज होता है, लेकिन should be लग जाए तो सेंस हो जाती है होना चाहिए या कोई काम कर रहा होना चाहिए। ऐसे सेंटेंसेस के अंदर आपको should be का यूज करना होता है। रूल देखिए, सब्जेक्ट के बाद आपको should be लगाना है, बिल्कुल सिंपल है। उसके बाद अदर वर्ड्स लगाने हैं। कैसे, सेंटेंस में देखिए, उसे घर पर होना चाहिए। अब आपके हिसाब से जिस व्यक्ति के बारे में आप बताना चाहते हो, आपका ये मानना है कि इस वक्त उस व्यक्ति को अपने घर पर होना चाहिए क्योंकि इतने ही बजे वो घर पर होता है हर बार। तो आप बोलोगे he should be at home, उसे घर पर होना चाहिए। यहाँ पे should be के साथ आपने देखिए एट होम यूज करा, आपने कोई वर्ब या क्रिया नहीं लगाई, तो ये हो गए आपके अदर वर्ड्स। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, मुझे खेल रहा होना चाहिए, या आप ये बोलोगे सोहन को घर पर पढ़ रहा होना चाहिए, यानी कि इस वक्त वो पढ़ रहा होना चाहिए अपने घर के अंदर। ऐसे कंडीशन के अंदर आप बोलोगे मुझे खेल रहा होना चाहिए, I should be playing. अगर आपको बोलना है रोहन खेल रहा होना चाहिए तो Rohan should be playing, right. एक और सेंटेंस देखिए, उसे पढ़ रहा होना चाहिए, मतलब वहां पर वो इस वक्त पढ़ रहा होना चाहिए, तो उसे पढ़ रहा होना चाहिए, रहा होना चाहिए कि सेंस को आज आप पकड़ लो इस वीडियो के अंदर। अब आपको ऐसे सेंस में should be लगा के वर्ब में I N G लगानी है, बात ही खत्म हो गई। She should be studying, sentence clear, right. Okay, next हमारी मॉडल वर्ब है Would be. अब देखिए वुड का मतलब समझते हैं। वुड का मतलब होता है फ्यूचर की सेंस लेकिन प्रेजेंट में बोली जाने वाली, और Would be का मतलब होता है होगा और रहा होगा। रूल, सब्जेक्ट के बाद Would be लगाएंगे, उसके बाद अदर वर्ड्स लगा देना जो आपके पास है, ठीक है। सेंटेंस देखते हैं। जैसे मान लीजिए सेंटेंस लिखा है वह घर पर होगा। अब यहां पर आप मान लीजिए मुझसे पूछते हैं यार रोहन कहां पर है, मैंने कहा वो घर पर होगा, यानी कि इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो वो इस वक्त घर पर होगा, इस वक्त की बात हो रही है प्रेजेंट की। ऐसी कंडीशन के अंदर आप will be नहीं Would be का यूज करेंगे। He would be at home. अक्सर बच्चे इन दोनों में वुड और विल में ना बहुत बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट करके रखते हैं। तो यहां पर जब आप प्रेजेंट में किसी को कोई बात बताते हो लेकिन ये बात गागे गी में जाती है लेकिन प्रेजेंट में लेकर बोली जाती है, तो ऐसे कंडीशन के अंदर आपको विल नहीं वुड का प्रयोग करना होता है। तो आप बोलेंगे वह घर पर होगा इस वक्त, he would be at home, right. एक और सेंटेंस, आप चाय पी रहे होंगे। भाई सिंपल सी बात है, आप इस वीडियो को देख रहे हो, अगर मान लो आप और मैं फोन पे बात कर रहे हो और आप मुझे बोलो सर बताओ मैं इस वक्त क्या कर रहा हूं, मैं बोलूं तुम चाय पी रहे होंगे। तो इस सेंटेंस को समझो, इस सेंस को समझो, इस माहौल को समझो। इस वक्त की बात हो रही है, आपने पूछा मैं क्या कर रहा हूं, मैंने कहा तुम चाय पी रहे होंगे, यानी कि इस वक्त भी आपके हाथ में कप का प्याला होगा और आप पी रहे होंगे। ये सेंस होती है, ये फ्यूचर की सेंस नहीं है, ये प्रेजेंट की सेंस देने वाला है। आप चाय पी रहे होंगे, यहां पर आप will be का यूज नहीं करेंगे, आपको बोलना है you would be drinking tea, you would be drinking tea, right. Okay, next sentence, आप तैयारी कर रहे होंगे। भाई या तो तैयार होने की तैयारी कर रहे होंगे, शादी में जाने की तैयारी कर रहे होंगे, लेकिन इस वक्त कर रहे होंगे। ऐसे सेंटेंस को बनाने के लिए आपको बोलना है you would be preparing, you would be preparing, यानी कि इस वक्त आप तैयारी कर रहे होंगे। तो I hope कि आपको वुड बी बहुत अच्छा लगा हो। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर और कमेंट तो छोड़ना मत, क्योंकि एक मुहिम चल रही है जिसमें मैं सभी मॉडल वर्ब्स को कवर अप कर रहा हूं आप लोगों के साथ, राइट। नेक्स्ट देखते हैं हमारा, नेक्स्ट है हमारा could be. अब कुड का मतलब क्या होता है? कुड का मतलब होता है सका पाया। एक तो पास्ट टेंस होती है इसका, यानी कि ये पास्ट में जा सकता है, इसलिए हमने यहाँ पे थी लिखा हुआ है। कुड का एक मतलब और भी होता है जिसका मतलब होता है सकूंगा, फ्यूचर के सेंस में भी यूज होता है। साथ ही इसका could be अगर इसके अंदर लग जाए तो इसकी दो ही सेंस रह जाती हैं, एक होता है हो सकती है, एक हो जाता है थी। कैसे, आओ देखते हैं। देखिए मान लीजिए हमें सब्जेक्ट लगाना है सेंटेंस के अंदर, उसके बाद हमें could be का यूज करना होगा। अगर हमारी सेंस हो सकता है या हो या थी में जाए तो अदर वर्ड्स ले सकते हो आप, ठीक है। अब देखिए ये खराब हो सकता है, यह खराब हो सकता है कोई भी चीज, तो हम बोलेंगे it could be bad. अब यहां पर बैड जरूरी नहीं कि आपको बैड यूज करना, आप चाहो तो यहां पर अदर वर्ड्स भी यूज कर सकते हो। स्पॉइल करना, किसी की जिंदगी खराब करना, वो भी ऐसा भी यूज किया जा सकता है यहाँ पर, राइट। तो यहाँ पर डैमेज वर्ड, अगर कोई गाड़ी खराब हो जाए तो डैमेज वर्ड यूज होता है। तो अलग अलग वर्ड की अलग अलग सेंस के अकॉर्डिंग उसका यूज होता है, तो यहाँ पर आपको ये समझना है, ठीक है। हर बार बैड मत लगा देना। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, वह यहाँ हो सकता है। तो अब देखिए बात किसकी हो रही है, वह यहाँ हो सकता है इस वक्त, तो यहाँ पे बोलेंगे he could be here, right, he could be here. Okay, next हमारा है May be. मे का मतलब होता है संभावना, राइट। संभावना कम ये ज्यादा दोनों ही कंडीशन में होती है। मे में संभावना ज्यादा होती है, माइट जो इसके बाद करेंगे उसमें संभावना कम होती है। तो चलिए इस शायद को, लेकिन संभावना तो शायद ही है ना भाई, आज वर्षा हो सकती है, हो तो नहीं रही ना, तो शायद यहां भी है, लेकिन चांसेस सेवेंटी परसेंट है। माइट के केस में अगर हम बोले तो चांसेस थर्टी परसेंट होते हैं। तो मे बी का मतलब शायद। आप सेंटेंस देखिए, सब्जेक्ट के बाद आपको मे बी का यूज करना है, उसके बाद अदर वर्ड्स। रूल, शायद वह दुकान पर हो सकता है, देखिए आगे ना सकता है, लेकिन ये can be नहीं है, हो सकता है वाक्य के अंदर शायद भी लगा हुआ है, संभावना बता दी गई कि मैं भी डाउट में हूं, हो सकता है। तो he may be at home at shop, he may be at shop, वह दुकान पर हो सकता है। ओके नेक्स्ट, शायद वह जा रहा होगा, शायद लगा हुआ है लेकिन लास्ट में लगा हुआ है रहा होगा। अब आपको लगेगा यहाँ Would be आएगा या will be आएगा, नहीं भाई शायद लगा हुआ है, तो ही मे बी गोइंग। इस तरह से आप इस सेंटेंस को फ्रेम कर सकते हैं। ओके नेक्स्ट, जिसके बारे में हम अभी बात कर रहे थे, Might be. Might be का मतलब होता है संभावना बहुत ज्यादा कम हो किसी काम की, मे से कम संभावना दिखाई दे तो Might be लगाना। हिंदी बिल्कुल सेम रहेगी, बिल्कुल घबराना मत। सेंटेंस में शायद की जगह शायद ही लगा देना और अच्छी बात है, ये ही लगते ही चीजें बढ़ जाती है, ठीक है। तो आप देखिए सेंटेंस रूल पहले समझ लो। सब्जेक्ट के बाद आपको Might be लगाना है, Might be के बाद अदर वर्ड्स। रूल, शायद ही वह घर पर हो सकती है। अब यहां पर वह घर पर हो तो सकती है, लेकिन शायद ही, अगर इस शायद ही में से ही को हटा दें तो यहां माइट की जगह मे यूज हो जाएगा, संभावना बढ़ जाएगी, संभावना कम हुई तो he might be at home. Next sentence, शायद ही वह खेल रहा होगा। अब रहा होगा के लिए Would be या will be का यूज कर सकते थे, लेकिन will be का यूज तब करेंगे जब फ्यूचर में वो खेल रहा होगा, ठीक है। और दूसरा हम इसमें Would be का यूज तब करेंगे जो इस वक्त वो खेल रहा होगा, लेकिन इस वक्त भी शायद, यानी कि इस वक्त भी मैं श्योर नहीं हूं कि वो खेल रहा है रहा होगा या नहीं खेल रहा होगा, मैं संदेह में हूं, टेंशन में हूं, या फिर मैं ये कह सकता हूं मैं श्योर नहीं हूं। तो यहां पर शायद ही वह खेल रहा होगा के लिए Would be नहीं Might be का यूज होगा, he might be playing. और सेम ऐसे ही मिस्टेक्स आप अक्सर अपने क्वेश्चन पेपर के अंदर करके आते हो, सी बी एस ई हो चाहे कोई भी आपका अदर बोर्ड्स हो। दोस्तों ऐसी वीडियोस को लगातार देखते रहने के लिए, अपनी इंग्लिश को और ज़्यादा शार्प और पैना बनाने के लिए हमारे चैनल को आज इसी वक्त अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपका सब्सक्रिप्शन ही हमारा मोटिवेशन होता है। So please do like and share this video to everyone, right? Okay, see you in the next video. Till then, goodbye.